दोस्तों, बदलते मौसम में सबकी तबीयत खराब हो रही है। ऐसे में हमें अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए न जाने कितनी सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। खाने पीने, चलने फिरने, उठने बैठने से लेकर सोने तक का, तब जाके हम खुद को फिट रख पाते हैं। कई लोग खुद को हेल्दी रखने के लिए रोज एक्सरसाइज और योगा भी करते हैं। और हमारे शरीर के लिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है वो है हमारी नींद। आपने कभी इस चीज़ को नोटिस किया है कि जब आप सो के उठते हैं तो कभी-कभी मन भारी भारी सा लगता है, लेकिन हम इन बातों को इग्नोर करके अपने डेली के कामों में लग जाते हैं। क्या आपने कभी इस चीज़ पर गौर किया है? सिर्फ एक्सरसाइज और खाना पीना ही आपको स्वस्थ और हेल्दी नहीं रख सकता, उसके लिए आपको अच्छे से सोना भी होगा। अब ये मत कहना कि हम पर्याप्त सोते भी हैं। अरे भाई, पर्याप्त सोना और अच्छे से सोना में अंतर होता है। ऐसा नहीं होता तो मेरे जैसे आलसी लोग तो दिन में पता नहीं कितनी कितनी देर तक सोते हैं। अच्छे से सोने के लिए सोने की दिशा भी सही होनी चाहिए। गलत दिशा में सोना आपको हॉस्पिटल तक पहुंचा सकता है। क्या आप सही दिशा में सोते हो? अब ये मत कहना यार कि दिशा से क्या होता है, दिशा से क्या होता है और क्या नहीं, वो तो आगे हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। अक्सर आपने देखा होगा या सुना होगा, कई बार हम सोते हैं तो घर के बड़े बुजुर्ग हमें ये बोलते हैं कि बेटा इस दिशा में सर रखकर नहीं सोते, ये sone ki sahi disha नहीं है, इससे हानि होती है। तो आखिर sone ki sahi disha kya hai, हमें kis disha में सर रखकर सोना चाहिए, और अगर हम सही दिशा में सर रखकर नहीं सोते तो इससे हमें क्या हानि हो सकती है? जानेंगे सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में। तो बिना स्किप किए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि जो जानकारी आज आपको मिलने वाली है उसे जानने के बाद आपके होश उड़ने वाले हैं। शायद आपने कभी ये सोचा ना हो कि सोने से रिलेटेड हमें ऐसा कुछ जानने को मिलेगा। तो चलिए आपको ले चलते हैं sone ki sahi disha की ओर। हमारे ज्योतिष शास्त्र और वास्तुशास्त्र में बताया गया है कि sone ki sahi disha और सही तरीका क्या होना चाहिए। वास्तुशास्त्र के अनुसार हमें उत्तर दिशा की ओर सर करके और दक्षिण दिशा की ओर पैर करके नहीं सोना चाहिए। ऐसा क्यों, जानेंगे आगे। कहा जाता है कि दक्षिण दिशा में यमलोक है, जहां मृत्यु के स्वामी यम रहते हैं। ऐसे में माना जाता है कि जब हम दक्षिण दिशा में पैर करके सोते हैं तो हम यमलोक की ओर जा रहे हैं। आपने कभी इस चीज को नोटिस किया है कि जब किसी इंसान की मृत्यु हो जाती है तो उसके मृत शरीर के पैर को दक्षिण दिशा की ओर और सर को उत्तर दिशा की ओर रखा जाता है? ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि उस इंसान की आत्मा को यमलोक पहुंचने में आसानी हो। ये तो हुई धार्मिक मान्यता, पर दोस्तों इसका एक वैज्ञानिक कारण भी है। वैज्ञानिकों के अनुसार इस पृथ्वी की जो चुंबकीय ऊर्जा होती है वो दक्षिण दिशा से उत्तर दिशा की ओर प्रवाहित होती है। ऐसे में जब हम दक्षिण दिशा में पैर करके सोते हैं तो यह ऊर्जा हमारे पैर से हमारे शरीर में प्रवेश करता है, जिसका हम पर बहुत ही नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। अगर आप इसका जस्ट उल्टा करते हैं, जैसे आप दक्षिण दिशा की ओर सर और उत्तर दिशा की ओर पैर करके सोते हैं, तो यह ऊर्जा हमारे दिमाग से होते हुए हमारे पैरों से निकल जाता है, जिससे हमें सुकून भरा नींद आता है, खाया पिया भी अच्छे से पचता है और ऐसे में जब आप सुबह उठते हैं तो आपको ताजगी महसूस होती है और हमारा स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है। यही नहीं, जब हम खड़े रहते हैं तो हम पर एक बल लगता है जिसे गुरुत्वाकर्षण कहते हैं, और उस बल के कारण हमारे शरीर में खून ऊपर से नीचे की ओर प्रवाहित होता है, जिससे हमारा ब्लड प्रेशर और शरीर का सारा सिस्टम संतुलित रहता है। लेकिन जब हम उत्तर दिशा की ओर सर करके सोते हैं तो ये सिस्टम उल्टा हो जाता है, ब्लड गलत दिशा की ओर प्रवाहित होने लगता है पृथ्वी की चुंबकीय शक्ति के कारण, दक्षिण से उत्तर की ओर, यानी कि आपके पैर से सर की ओर। और इस कारण कई प्रकार की बीमारियां जैसे स्ट्रोक, हार्ट अटैक और भी कई प्रकार की समस्याएं आती हैं। दोस्तों अभी इस वीडियो से जाइएगा मत, क्योंकि अभी तो हमने सिर्फ दो ही दिशाओं के बारे में बात की है, अभी तो दो और बचा है, उसके बारे में भी जानना उतना ही जरूरी है जितना हम इन दोनों दिशाओं के बारे में जाने हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार पश्चिम दिशा की ओर सर करके सोना भी अच्छा माना जाता है, क्योंकि जब हम सुबह उठते हैं तो हमारा मुख पूर्व दिशा की ओर होता है और इसी दिशा से सूर्य निकलता है, जो हमें ज्ञान और उन्नति देता है। इस दिशा से जो ऊर्जा निकलती है वो हमें उत्साहित और शांत रखता है, जिससे हमारा मानसिक तनाव भी कम होता है और शरीर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। साथ ही इस दिशा की ओर सर करके सोने से बुद्धि और एकाग्रता भी बढ़ती है। जैसे जैसे समय बदलता है उसके साथ साथ चीज़ें भी बदलती हैं। हमारे अभी के कुछ वास्तुशास्त्री और शोधकर्ता ये भी बताते हैं कि हमें पूर्व दिशा की ओर पैर करके नहीं सोना चाहिए, क्योंकि पूर्व दिशा की ओर पैर करके सोने से भगवान सूर्य का अपमान होता है। इसलिए वास्तुशास्त्री पूर्व दिशा की ओर सिर करके सोने की सलाह देते हैं। कहा यह भी जाता है कि अगर हम पूर्व दिशा की ओर सिर और पश्चिम दिशा की ओर पैर करके सोते हैं तो इससे भी सूर्य भगवान का अपमान होता है। कैसे? जरा आप सोच के देखिए। अगर आपके घर कोई मेहमान आया है और आप उसका स्वागत करने के बजाय उसे पीठ दिखाकर खड़े हो जाएंगे तो उसका अपमान होगा ना। इसी तरह जब हम पूर्व दिशा की ओर सिर और पश्चिम दिशा की ओर पैर करके सोते हैं तो सूर्य की तरफ उल्टा मुख करके सोते हैं, इससे भी सूर्य भगवान का अपमान होता है। लेकिन हमारे पुराणों के अनुसार ज़्यादातर काम जैसे पूजा पाठ, भूमि पूजा या फिर पढ़ाई लिखाई हम पूर्व दिशा की ओर मुख करके ही करते हैं, क्योंकि इस दिशा को बहुत शुभ माना जाता है। और अगर आपको ये लगता है कि पूर्व दिशा की ओर पैर और पश्चिम दिशा की ओर सिर करके सोने से सूर्य भगवान का अपमान हो रहा है तो आप सूर्य निकलने के पहले भी उठ सकते हैं। वैसे मेरे लिए तो ये बहुत कठिन काम हो गया। तो ये थी सभी दिशाओं से जुड़ी कुछ अनोखी जानकारियां। इसके बारे में शायद ही आपने कभी सोचा हो। इतने सारे तथ्यों को जानने के बाद हमें तो यही लगता है कि पूर्व दिशा और दक्षिण दिशा की ओर सिर करके सोना ही ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। आपको क्या लगता है हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो अब हम चलते हैं आपके लिए ऐसे ही अनोखे वीडियोस की तैयारी करने। तब तक के लिए टेक केयर।